Hello friends, welcome back to my channel JOYBUNDLE. मैं हूं निशा और आज मैं आपके लिए लेके आई हूं super delicious kesar dry fruit modak की रेसिपी। ganpati बप्पा आने वाले हैं, आप ये मोदक बनाकर बप्पा को ज़रूर भोग लगाइए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 250 ग्राम खोया लिया है, जिसे हम मावा भी बोलते हैं। इसे मैंने दो से तीन मिनट तक गैस पर गर्म करके फिर एकदम रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया है। ये ठंडा हो चुका है, ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इसमें अब हम 100 ग्राम्स पाउडर शुगर डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें येलो कलर डालेंगे। पाउडर कलर यूज़ किया है मैंने, लिक्विड कलर बिल्कुल भी यूज़ ना करें। अगर आपके पास में लिक्विड कलर है तो फिर जब आप खोया गर्म कर रहे हैं गैस पर, उस वक्त आप उसमें लिक्विड कलर डालकर फिर गर्म कीजिए। इसे हमें अच्छे तरीके से मिला लेना है दोस्तों। बहुत बार क्या होता है, हमारे हाथों की गर्मी से ये मावा में चीनी पिघलने लगती है, तो उसके लिए आप इसे टाइट करने के लिए मिल्क पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए मेरा डो तैयार हो चुका है। अब हम स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने मिल्क पाउडर लिया है। एक बाउल ले लेते हैं और अब हम इस बाउल में सबसे पहले मिल्क पाउडर डालेंगे। वन फोर्थ कप मिल्क पाउडर लिया है मैंने और उसमें सभी चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने काजू, बादाम, पिस्ता और किशमिश सभी को बारीक टुकड़ों में काट लिया था। एकदम फाइन कट कीजिए और अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से सभी ड्राई फ्रूट्स पर मिल्क पाउडर की कोटिंग हो चुकी है। इसमें एक टेबलस्पून चीनी का पाउडर डालेंगे हम, पाउडर शुगर। इसे फिर से मिक्स करेंगे अच्छे से। और अब हम इसमें केसर वाला दूध डाल देंगे। अगर आपके पास में केसर अवेलेबल नहीं है तो आप सेफ्रॉन वाला एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ओरिजिनल केसर यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा दूध डालकर इसकी कंसिस्टेंसी हम मेजर कर लेंगे। हमें स्टफिंग के लिए गाढ़ा मिश्रण बनाना है, पतला नहीं होने देना है, इसमें लिक्विड ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरीके का एकदम गाढ़ा सा पेस्ट हमें बना लेना है। स्टफिंग हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम मोदक बनाना स्टार्ट करते हैं। मार्केट में इस तरीके के मोल्ड मिल जाते हैं आसानी से। इन्हें अंदर से अच्छे तरीके से घी लगाकर हम ग्रीस कर लेंगे। तीनों भी हिस्सों पर ग्रीस कर लेंगे और फिर इसे दो हिस्से बन करके इसमें हमने जो मावा बनाकर रखा था उसे अच्छे तरीके से स्टफ़ करेंगे। बीच में हमें ड्राई फ्रूट स्टफ़ करने हैं, इसलिए बीच में जगह रखनी है। साइड वॉल्स पर थोड़ा सा दबाकर प्रेस करके अच्छे तरीके से हमें मावा लगाना है ताकि बाहर का जो टेक्सचर है, डिज़ाइन है, वो प्रॉपर तरीके से आ सके। देखिए इस तरीके से उंगली से आप अंदर से साइड वॉल्स पर अच्छे से प्रेस कर लीजिए और बीच में हमें एक केविटी रख लेंगे। देख सकते हैं आप।
अब ये जो केविटी है, इसमें हम dryfruit वाली हमारी जो स्टफिंग हमने तैयार की थी, वो स्टफिंग हम इसमें फिल करेंगे। देखिए इस तरीके से, और इसे फिर से मावे से बंद कर देंगे। और बस हमारा मोदक तैयार हो चुका है। अच्छे से नीचे से एकदम प्लेन कीजिए और फिर इसे हल्के हाथों से ओपन करेंगे हम। ये देखिए हमारा एकदम बढ़िया सा सुंदर मोदक बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये। इसी तरीके से हम और भी मोदक बना लेते हैं। सेम वैसे ही ग्रीस कर लेंगे और फिर से फिलिंग करके स्टफिंग भरेंगे, नीचे से प्लेन करके फिर से ओपन करेंगे। इसी तरीके से बाकी के सभी मोदक हम बना लेंगे। ये देखिए एकदम फटाफट से बन जाते हैं ये मोदक और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसी तरीके से बाकी के भी मोदक मैं सभी बना लेती हूँ। आप देख सकते हैं एकदम जल्दी जल्दी से बन जा रहे हैं और बहुत ही दिखने में भी सुंदर है। सभी मोदक मेरे बन चुके हैं। इन मोदक पर ऊपर से डेकोरेशन के लिए आप केसर के धागे, पिस्ते या चांदी के वर्क से किसी भी चीज़ से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने चांदी का वर्क लगाया है। देखिए बहुत ही खूबसूरत और डिलीशियस मोदक हमारे बनकर तैयार हुए हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। दोस्तों, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप और भी कौन सी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं, हम आपके लिए ज़रूर बनाएंगे। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.